तुम्हारे पहले पार्ट का वक्त हो गया है शुप कामनाई बच्योफ हमारे बीच एक नए चात्रा आई है स्वागत करो सूप्रभाद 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 यह क्या किया रुकिये मैं उठाके दिता हूं यह रही आपकी किताब और फिर उसने सारे काटे चम्मत जमीन पर गिरा दिया मैं हूँ सोफिया, आमबर की बेहन स्वाथेली बेहन वाँ, कितना अच्छा लोकेट है दल्लिवाद, इसी शाही समारो में पहनेंगी हम सब वहाँ होंगे हमें उसका इंतिजार है हमें लगता है कि सोफिया को जादू जुले पर बैठना चाहिए पता नहीं है, पिता जी ने कहाँ है उससे अच्छे से पेशाना लेकिन हम हर विद्यारती का ऐसे ही तो स्वागत करते हैं वैसे बात तो सही है सुनो सोफिया कहो जेप्स, कुछ काम है अपने जादू जुले पर बैठके देखा उससे जुलाना नहीं पड़ता वो अपने आप जुलता है जाए ये बैठके देखिए अपने आप जुलता है ऐसा पहले कभी नहीं सुना ओ नहीं अब आए का मज़ा बहुत मज़ा है जेम्स, तुम चीप गए ओ नहीं फिक्रा मत करो, पहला दिन सब करें मश्किल होता है उन्हें उन्हें मेरे सब भी ऐसे किया था अबला वर्क शुरू होने से पहले कपके सुखाने होंगे सोफिया रुकिए आप में तो कहा था वो आपकी बेहन है वो है है जो ह्मॉ यहोता है ही अवास के सी एक नन्हा सब बंची तरो मत मैं मदद करती हूँ अब तुम ठीक हो बस तुम और माँ जैसे होना चाहिए अब मुझे चलना चाहिए फिर मेलेंगे धन्यवाद धन्यवाद यह चलना उसके साथ नहीं करने चाहिए थी सोचा था उससे कई जाता मश्किल ओ बेचारे राजकुमारी वैसरे कैसा रहेगा अगर तुम मेरे साथ मेरा तहकाना देखने चलो मेरा मतब शादूई कमरा पता है अब तक वो महराजना भी नहीं देखा है बस यहां से उपर आजाओ और यहीं है वो जगह जहां जादू ही जादू होता है यह बस वर्मवोट है मेरा कववा अब शाद हो जाओ वर्मी तुम राजकुमारी को डरा रहे हो देखो मैं सारे जादूई शाहिकारे बनाता हूँ यह पर वाह यह तो कमाल की जगह है मिस्टर सीटरिक हे यह तुमेरे रक्षा यंद्र जैसा है अरे हाँ यह तो तुम बिल्कुल साच कह रही हो राजकुमारी जी पर तुम्हारे पास अवलार का लॉकेट है तो तुम्हें इसके जादूई शक्तियों के बारे में तुम पता ही होगा तुम्हारे हर के का फल जरूर मिलेगा अच्छे का फल मीठा और बुरे का फल कड़वा सच हाँ बेकुल वैसे अगर यह अस्री लॉकेट है तो लेकिन इसकी सचाय का पता सिर्फ मेरे जैसा एक सचा जादूगरी लगा सकता है यह सच है यह जूट मैं अभी दिखा सकता हूँ मुझे नहीं पता वो मैं तुम्हें तुरांत लोटा हूंगा मेरा वचन रहा मैंने भी वचन दिया है कि इसे कभी नहीं निकारूंगी और मेरी मा कहती है कि तूटा हुआ वचन फिर से नहीं जोड़ा जा सकता वो बेलकु सही कहती है ओ किती देर होगी देखो उमीद है तुम्हें यह सब अच्छा लगा मैं जानता हो यहां सब सीखने में तुम्हें वक्त लागेगा तो अगर तुम्हें कभी किसी मदर के ज़रूरत हो तो मेरा दर्वाजा हमेशा खुला है हाँ वो लोकेट मेरा हो करे रहेगा क्या तुम्हें लगता है इसे उठाना चाहिए बजा कर रहे हो कल वो हमें देखा चिलाने लगी थी मेरे तो कान ही फटने वाले थे मैं चिलाने वाली नहीं हूँ तब तो ठीक है तुम हमें सुन सकती हो तुम बोल सकती हो क्या ये कभी चुप रह सकता है ऐसा पूछो वैसे तुम हमें कैसे सुन सकती हो क्या ये कोई जादू है तुम्हारे हर की एका फल जरूर मिलेगा अच्छे का फल मीठा और बुरे का फल कड़वा मैंने कल इक नन्य पंची की मदद की और शायद रक्षा हिंद्र ने मुझे प्राणियों से बात करने की शरक्ती थी ये तो बढ़िया है क्योंकि तुम राज कुमारी हो इसलिए मैं तुमसे अभी के अभी कुछ जानना चाहता हूँ क्लोवर अभी नहीं उसे तैयार होकर गुरुकुल जाना है कोई बात नहीं क्लोवर बताओ रुको रुको मुझे देकारेवलीने की जरूरत है मुझे नीचे रखो कलती हो गई तुम इसे प्यारी हो कि मैं कुछ को रोक ही नहीं सकी तो रोका करो मदद करोगी ठीक है तो अब यह बताओ कि हम जंगल के जानवर तुम राज गुमार्यों के इतने सालों से मदद क्यों करते आए हैं मुझे नहीं पता